Welcome to study with Saudagar. आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ महत्वपूर्ण paryayvachi shabd को देखेंगे जिन्हें आपको याद रखना काफ़ी ज़रूरी है और कई एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए आज हम लोग महत्वपूर्ण paryayvachi shabd को देखते हैं। तो पहला है अतिथि। अतिथि का paryayvachi shabd हो जाता है मेहमान। लिखते हम लोग चलेंगे मेहमान। उसके बाद होता है अभ्यागत, अभ्यागत। और तीन हम लोग paryayvachi लिखेंगे तो एक और लिख लेते हैं पाहुन। तो यहाँ पर अतिथि का paryayvachi shabd हो गया मेहमान, अभ्यागत, पाहुन। उसी प्रकार आनंद का paryayvachi shabd होगा हर्ष, उसके बाद आमोद और क्या हो जाएगा प्रमोद। नेक्स्ट हम लोग लिखेंगे चतुर का paryayvachi shabd. किसका लिखेंगे? चतुर का paryayvachi shabd. तो चतुर का paryayvachi shabd क्या क्या हो जाएगा? तो चालाक हो जाएगा, उसके बाद कुशल हो जाएगा और क्या हो जाएगा? कुशल के बाद दक्ष भी हो जाएगा। ये सारा चतुर का paryayvachi shabd है। नेक्स्ट हम लोग लिखेंगे नया का paryayvachi shabd. तो नया का paryayvachi shabd हो जाएगा नव, नवीन, नूतन और इसका एक और लिख लेंगे अभिनव भी होता है नया का। क्या होता है? अभिनव। नेक्स्ट हम लोग लिखेंगे उन्नति का paryayvachi shabd. किसका लिखेंगे? उन्नति का paryayvachi shabd. तो उन्नति का paryayvachi shabd क्या क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा विकास, उसके बाद हो जाएगा उत्थान और उत्कर्ष भी हो जाएगा। तो उत्कर्ष भी हम लोग लिख लेंगे। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं और आगे लिखेंगे इच्छा का paryayvachi shabd. इच्छा का paryayvachi shabd क्या क्या हो जाएगा? तो देखिए इच्छा का paryayvachi shabd हो जाएगा आकांक्षा, आकांक्षा, कामना और क्या हो जाएगा? अभिलाषा, अभिलाषा। नेक्स्ट है हम लोग का क्रोध। क्रोध का paryayvachi shabd क्या हो जाएगा? तो पहले लिख लेते हैं क्रोध। तो क्रोध का paryayvachi shabd हो जाएगा रोष, कोप अमर्ष। आगे हम लोग बढ़ते हैं सब। कभी कभी बोल देते हैं कि सब मतलब सब लोग जैसे बोला, वो वाला सब। एक सब मिस होता है बड़ी भी, तो वो सब नहीं, यहाँ पर सब वाला यानी सभी लोग वाला। तो सब का यहाँ पर पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? तो सब का हो जाएगा कुल, और क्या होगा? सर्व, और समस्त होगा, समस्त। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं। हम लोग का नेक्स्ट जो है वह है सेना। देखिए सेना का पर्यायवाची जो होगा वो होगा दल, उसके बाद हो जाएगा फौज, और क्या हो जाएगा? वाहिनी, वाहिनी। नेक्स्ट है हमारा स्वर्ग। तो स्वर्ग का पर्यायवाची शब्द होगा देवलोक, उसके बाद हो जाएगा शूरलोक, और हो जाएगा आकाश। देखिए इसमें मैंने वही सब जितने भी पर्यायवाची शब्द वही इंपॉर्टेंट पर्यायवाची शब्द ले रहा, और आपको हम लोग 50 पर्यायवाची शब्द पहले भी वीडियो में बता चुके हैं। यदि आप लोग उन पचासों पर्यायवाची शब्द को एक साथ भी देखना चाहते हैं तो पहले आप लोग उस वीडियो को भी जाके देखें, क्योंकि उसमें हमने 50 पर्यायवाची शब्द बताए हैं और इसमें हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट जो पर्यायवाची शब्द बचे हुए हैं उसी को इसमें बता रहे हैं। तो चलिए अगला हम लोग स्वर्ग के आगे हम लोग जानेंगे पंडित का। पंडित का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो पंडित का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा विद्वान, उसके बाद बुद्ध और सुधी। अगला है सुंदर। सुंदर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो सुंदर का हम लोग पर्यायवाची शब्द लिख लेते हैं। सुंदर का हो जाएगा मनोहर, मनोहर और चारु, चारु के बाद मंजुल, रम्य भी होता है। सुंदर का पर्यायवाची शब्द रम्य भी होता है, तो रम्य। अगला हम लोग लिखेंगे अपमान का पर्यायवाची शब्द। अपमान, अपमान का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा बेइज्जती, उसके बाद हो जाएगा तिरस्कार, और हो जाएगा निरादर, निरादर। नेक्स्ट है हमारा अंग का। तो अंग का पर्यायवाची शब्द क्या क्या हो जाएगा? अंग का हो जाएगा भाग, उसके बाद हो जाएगा अंश और हिस्सा भी हो जाएगा। चलिए आगे हम लोग लिख लेते हैं किरण का पर्यायवाची शब्द। तो किरण का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा अंशु, उसके बाद रश्मि, रश्मि के बाद हम लोग लिखेंगे मरीचि। ये था किरण का पर्यायवाची शब्द। आगे हम लोग ईश्वर का पर्यायवाची शब्द जानेंगे, जो कि सब लोग जानते होंगे, भगवान, परमात्मा। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछ देता है अधिकांश एग्जाम में। प्रभु। नेक्स्ट हम लोग दुख का पर्यायवाची शब्द जानेंगे। तो दुख का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा क्लेश, पीड़ा और हम लोग कष्ट भी इसी में लिख सकते हैं। अगला है महादेव। तो महादेव का पर्यायवाची शब्द काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो महादेव का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा कैलाशपति, उसके बाद हो जाएगा शिव, शंभु, काफ़ी है महादेव का शंभु, सॉरी शंभु। उसके बाद त्रिदेव, पशुपति इत्यादि ये सब भी लिख सकते हैं। हम लोग मछली का पर्यायवाची शब्द लिखेंगे जल जीवन, जल जीवन। उसके बाद हो जाएगा मत्स्य, मत्स्य। शफरी भी होता है, शफरी, एक मीन भी होता है, मीन मिस मछली ये होता है, ये भी लिख लीजिए। वृक्ष, वृक्ष का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा गाछ। देखिए मेन रूप से हम लोग गाछ बोलते हैं, वो भी हो जाता है पर्यायवाची शब्द। पादप, पेड़ और तरु, तरु भी होता है वृक्ष का। इस तरह आप इसमें जितने भी देखें ये सारे इंपॉर्टेंट है। और इसके सिवा 50 और आपके इसी चैनल पर अपलोड किया गया, मैं उसका इसी वीडियो में लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से भी आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरह अगर आप लोग सही से इसको देख लेते हैं तो आपको किसी भी एग्जाम में पर्यायवाची शब्द से नहीं छूटेगा। I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।